Hi friends, welcome to my YouTube channel DeepaNLalwani and welcome to my mom's kitchen. आज चलिए देख लेते हैं लोबिया आलू की सब्ज़ी, इजी एंड टेस्टी रेसिपी। मेरे चैनल DeepaNLalwani को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। रेसिपी शुरू करते हैं। सब्ज़ी को हम प्रेशर कुकर में बना रहे हैं। चार बड़े चम्मच तेल ले लेंगे। दो मीडियम साइज़ प्याज को मिक्सर में चला लिया। अब हम इसे भूनेंगे। इसका हल्का सुनहरा कलर आने तक प्याज को भूनेंगे। प्याज का सुनहरा कलर आ गया है। अब हम इसमें चार मीडियम साइज़ टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। इसके साथ हमने छोटा सा अदरक का टुकड़ा डाला और दो हरी मिर्च जिसे साथ में पीस लिया। एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी कुक होगा। पाँच मिनट के लिए टमाटर को कुक होने देते हैं। बीच बीच में सब्ज़ी को चलाते रहेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ छोटी चम्मच धनिया पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ही साइड से तेल निकलना शुरू हो, इसमें हम आलू डाल देंगे। हमने एक मीडियम साइज़ आलू लिया जिसके छोटे पीसेस कर लिए। एक पिंच हींग डाल देंगे। मिक्स करेंगे। अब हम एक कप बॉइल्ड लोबिया ले लेंगे। पचास ग्राम लोबिया को आठ घंटे पानी में भिगो कर रखा। प्रेशर कुकर में लोबिया को एक कप पानी के साथ आधी छोटी चम्मच नमक, साथ में प्रेशर कुकर में चार सीटी लगाई। फ्रेश हरा धनिया, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला और एक कप पानी डालकर अच्छे से मिक्स करके सीटी लगाने रख देंगे। इसे क्योंकि चपाती के साथ सर्व कर रहे हैं, हमने एक कप पानी डाला। कुकर को ढक्कन लगा देंगे। दो विसल बजने तक का वेट करेंगे। इसे बनाने में करीबन पंद्रह से बीस मिनट लगे। दो सीटी हो गई है, गैस बंद कर देते हैं। जैसे ही कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो जाए, ढक्कन हटा देते हैं। सब्ज़ी तैयार है। इसे सर्व करें चावल के साथ, चपाती के साथ, दिन के लंच टाइम में, रात को डिनर पर। कमेंट बॉक्स में बताएं मेरी मॉम की बताई हुई रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को वीडियो शेयर करें। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें। आलू को चेक कर लेते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। ये एक Sindhi Recipe है, आप भी अपने घर पर बनाएं, सबको खिलाएं, सबको पसंद आएगी। Thank you for watching my video.